omshanti. आज भट्टी का तीसरा दिन है और सौभाग्य से आज दादी प्रकाश मणि दिवस भी है और इसलिए थोड़ा सा परिवर्तन किया था ताकि आप डायमंड हॉल से, शांतिवन से जो सीधा प्रसारण होगा उसका भी लाभ ले सकें। तो इस समय हमारे बीच में पधारे हैं हमारे आदरणीय राजयोगी रामनाथ भाई जी। एक हाथ हिलाकर हम आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। रामनाथ भाई एक ऐसे परिवार में जन्मे जहां बाल्यकाल से ही उन्हें धार्मिक बातें सीखने को मिली, धर्मशास्त्रों की बातें सीखने को मिली। लेकिन जैसे कि हम सभी जानते हैं, धर्मशास्त्रों की बातें कई बार विरोधाभासी भी होती हैं, तो क्लैरिटी कम थी और इसीलिए और भी कुछ प्राप्ति करने की मन में एक चाह थी। फिर वो भी दिन आया कि जब 1972 में आप ईश्वरीय ज्ञान मार्ग में आए और वो ज्ञान की क्लैरिटी बढ़ती गई, बढ़ती गई। फिर तो आप मुंबई में जॉब भी किया आपने, मैनेजरियल पोजीशन पे थे, लेकिन मन कहता था लौकिक जॉब करके क्या करना है, जब ईश्वर मिल गया तो ईश्वर की सेवाओं के लिए जीवन लगाना है। तो बस 78 में जब मधुबन में आए परमात्मा से मिलने और तभी अपना जीवन सेवाओं में समर्पित कर दिया। तब से लेकर आज दिन तक इस मधुबन धरनी में रहकर आप देश विदेश की सेवाएं करते हैं। मुख्य रूप से आपने, आपको बाबा ने धार्मिक प्रभाग की सेवाएं दी है। आप उस प्रभाग के, उस विंग के हेडक्वार्टर कोऑर्डिनेटर हैं, क्योंकि बैकग्राउंड तो तैयार है आपका, धार्मिक धर्मशास्त्रों की बातें पता है और उस प्रभाग में जो धर्म के प्रकांड पंडित कहो, महामंडलेश्वर कहो, जो आते हैं तो उनको कन्विंस करना फिर आपके लिए इजी हो जाता है। तो सिर्फ इजी नहीं होता है, बाबा ने आपको इतनी सुंदर बुद्धि दी है कि जब वे लोग यहाँ आते हैं और जैसे बाबा कहते हैं ना कि एक स्टेट है जिसके लिए बाबा कहते हैं कर्नाटक वाले, अर्थात नाटक करने वाले। कर्नाटक वाले माना नाटक करने वाले। और नाटक करने कौन सा? ज्ञान का नाटक, ज्ञान का डांस। तो आप उनके सामने इतने सुंदर ज्ञान की डांस करते हैं कि जब वो यहाँ से वापस लौटते हैं अपने स्थान पर, तो उनके भीतर इतनी मधुबन की अमीर छाप पड़ जाती है कि वहाँ जाने के बाद भी फ़ोन करके कहते हैं, आपने क्या जादू कर डाला, हम अपनी पूजा में बैठे हैं लेकिन मन आपकी तरफ मधुबन में खींचा चला जा रहा है। तो ऐसी सुंदर ज्ञान की डांस करने वाले, ज्ञान की गहराई में जाने वाले, योग की अनुभूति कराने वाले हमारे भ्राता जी हमारे बीच में हैं, जो आज मुरली के बाद दादी के शिक्षाओं की अनमोल सौगात थी। पहला ही पॉइंट क्या था? ईश्वरीय नियम एवं मर्यादाओं से स्वयं का श्रृंगार। तो वो क्या है ईश्वरीय नियम एवं मर्यादाएं, उस पर विस्तार से प्रकाश डालेंगे आदरणीय रामनाथ भाई जी।
omshanti, omshanti. आज देखो बहुत अच्छा समय है, बाहर भी बहुत अच्छा मौसम है, हम्म, और अंदर भी आज बाबा ने कहा शांति चाहिए, शांत प्रिय आत्मा, तन भी शांत चाहिए और मन भी शांत चाहिए। तो ये आज बहुत अच्छा समय है। आदरणीय दादी प्रकाश मणि जी के चौदहवीं पुण्य स्मृति, पुण्य स्मृति दिवस पर तो ईश्वरीय मर्यादा का टॉपिक आया। तो दादी के संदर्भ में जीवन में कैसा था, तो प्रैक्टिकल मैं अनुभव बताता हूँ कि ईश्वरीय मर्यादा क्या है। वन गॉड वन फैमिली, एक परिवार, वसुधैव कुटुंबकम पहले भी कहते थे। तो ये मर्यादा पहले है, हम एक परिवार है, आपस में एक है, एक मत है। तो एक परिवार के अंदर माँ बाप है, तो माँ बाप के श्रीमत पर चलते हैं, तो उनको कहते हैं मर्यादा पुरुषोत्तम। हमारी हर बोल, हल चलन, कर्म मर्यादा अनुसार, श्रीमत के अनुसार अगर वो करते हैं तो पद्मों की कमाई जमा होती है। सेवा करते हैं, दुनिया में भी करते लोग, एक का एक गुना मिलता है।
तब कहा शिव बाबा को भाग्य विधाता है, वो भाग्य बनाने की विधि बताता है। दुनिया में भी बहुत लोग दान करते हैं, पुण्य करते हैं, हर प्रकार से करते हैं, और यहाँ आप भी दान करते हो, तो दोनों में अंतर क्या है? एक जगह एक का पदम गुना और एक जगह पर एक का एक गुना, उसका गुह्य रहस्य क्या है वो जानना चाहिए। तो उसके लिए पहले एक बताता हूं कि ईश्वरीय मर्यादा के अंदर आता है कि वन गॉड वन फैमिली कहते हैं, एक परिवार। ये बुद्धि के अंदर अगर अच्छी तरह से बैठा है तो उसका आप पूछेंगे प्रैक्टिकल प्रूफ क्या है। तो हमने देखा हमारे जीवन में, मैं ऑस्ट्रेलिया में गया, उसके अंदर लास्ट न्यूजीलैंड से भी बाहर डेनिंगडन करके एक जगह है, वहाँ एक बहन रहती है जो स्कूल की टीचर है, और वहाँ से वो इतनी मेहनत करती है, स्वेटर टोपी ये सब बना करके प्योर वूल मिलता है वहाँ। तो ग्लोबल हॉस्पिटल की बहुत सालों से सेवा करते, किसी को पता ही नहीं। तो वहाँ सेंटर में जाना हुआ, तो जाते समय देखो कि बहन जी ने कहा, भावनगर की इधर की अहमदाबाद की नेहा बहन, उसकी बड़ी बहन नेहा बहन करके वहाँ है। तो हमारे साथ जहाँ हम जाते थे वहाँ कोई ना कोई एक बहन माता आती है खाना बनाने के लिए, कुछ करने के लिए। लेकिन वो फ्लाइट जो था बच्चों का था, पचास बच्चे ही जा सकते हैं। तो उधर तक आए, उनको मिला नहीं टिकट। तो बहन जी ने पहले कहा था वो अंग्रेज बहन आपको क्या खिलाएंगी? हमने कहा बहन जी एक नाइट है चलेगा। तो गए, तो उन्होंने ऐसे खाना बनाया, तो पम्पकिन कहते हैं, पम्पकिन मना हाँ, तो वो बॉइल्ड किया, मैश किया, एक ब्रेड का स्लाइड अकेले रहती है, दोनों बैठे टेबल पर। तो हम खाना खाने गया, देखा अरे न नमक न कुछ भी नहीं, टेस्ट ही नहीं है। तो मुझे याद आया कि पालना बहन जी को पता था, तो उन्होंने टिफिन में खाना दिया था दूसरा। तो वो हमने कहा लेके आओ देख लो क्या है। देखा दोनों ने वही का खाया रात को, माना पालना। उसी के साथ देखिए उनको इन एडवांस पता है परिवार की पालना कैसी होती है। ऐसे दादी जी का देख लो, वहां ही था मैं, दूसरे दिन सवेरे मुरली सुना रहा था, तो उधर से यहाँ बाईस घंटा फ्लाइट में भी आओ, इतने लास्ट को ना आए। तो दातु समय यहाँ जगदीश भाई ने अपना पुराना शरीर त्याग किया।
दादी जी ने फ़ोन किया वहाँ, मैं सवेरे मुरली सुना रहा था तो बहन जी ने लिया, दादी को कहा दादी क्लास करा रहे थे, तो उन्होंने फ़ोन, दादी ने कहा रखो। फिर मुरली होते बहन जी ने मुझे कहा, तो हमने फ़ोन किया, तब तक दादी का भी दोबारा आया और दादी ने कहा कि जगदीश भाई ने ऐसे ऐसे शरीर त्याग दिया है, क्या आप 24 घंटे कर आ सकते हो? हमने कहा दादी आप कहो तो मैं आ सकता हूँ, लेकिन यहाँ से फ्लाइट ही 24 घंटा है और 2 दिन के बाद मुझे आना ही है और एक दिन एक्स्ट्रा। नहीं, हम 2 दिन शरीर को रखेंगे तो नहीं पहुँच सकते हो, ठीक नहीं आओ, आप अपने प्लान के अनुसार आओ। तो आज तक हमने अपने जीवन में देखा, किसी ने भी, कितने लोगों ने शरीर छोड़ा मधुबन, उसके बाद एक ने भी कभी भी किसी को नहीं बोला। हम उतना दूर होते हुए भी जैसे माँ बाप को चिंता है, रिलेशन देखो, दादी और किसी को कह सकती थी उस समय बिजी है, स्वयं नहीं, इतने दूर होते हुए भी एक व्यक्ति फैमिली मेंबर है, अपना है, अपना परिवार का प्रूफ चाहिए। हम कहते हैं हम वन गॉड वन फैमिली कहते हैं, लेकिन व्यवहारिक वास्तविकता प्रूफ चाहिए। स्वयं दादी ने यहां से, और मैं मधुबन में सबसे छोटा हूं, हमसे बहुत बड़े बड़े हैं, तो स्वयं यहां से फोन करना एक व्यक्ति के लिए, तो आप बाकी हम भी अगर आपके घर में कुछ हुआ किसी को कहेंगे ना, आप स्वयं नहीं करेंगे। तो माँ बाप की पालना, जो आज कहा कि बाबा ने कहा जैसे बच्चे मेरे बच्चे आपको पालना करना है, तो ये प्रैक्टिकल प्रूफ चाहिए। ऐसे कौन पालना कर रहा है? स्वयं फोन करे, कभी हुआ तो कहना और करना, तो रियलिटी चाहिए। परिवार कहते हैं हम, इतना ही नहीं है। उसके बाद भी मैंने देखा दादी जी को, जब भी भी दादी नाश्ता करने आती थी हाथ पकड़ के ले जाएंगी, और दादी रोज एप्पल को मक्खन लगाते हैं, तो वो 2-3 पीस पहले खाएंगे फिर नाश्ता करेंगे। तो हमको लेके जाएंगे रोज, एक दिन भी मिस नहीं है, जब भी हमें मिलना चाहिए सामने, और कहेंगे एक खा लो। हम कभी भी सवेरे सवेरे कुछ भी नाश्ते मुरली के बाद तक कभी भी कुछ मुंह में नहीं डालता हूँ, खाता ही नहीं हूँ। तो दादी ने लिया दिया, लेके ऐसे रखता हूँ। उन्होंने 2-3 दफ़ा देखा एक खाता नहीं है, बाहर जाके किसको दे देता है, तो कहा मेरे सामने मुंह में डालो। एक दफ़ा दो दफ़ा देखा, कहता मैं दादी मैं खाता हूँ, नहीं मेरे सामने मुंह में डालो। हमको खिला करके, जैसे माँ बच्चों को खिलाती है, पालना।
एक दो दिन नहीं, कितने समय तक। ऐसे खाने, दीदी थी, दीदी मनमोहिनी भी, दीदी दादी सदा ही खाने पर और नाश्ते पर बुलाती थी और जाते ही पहले खिलाएंगी गिट्टी। एक गायन है। तो माँ बाप बच्चों को पहले कैसे खिलाते, कैसे पालना चाहिए, सिर्फ ज्ञान सब कुछ नहीं है। शुरू में भी देखो 400 बाबा के बच्चे आए, सिर्फ ज्ञान से नहीं, पालना, सस्टेनेंस, पालना जरूर है। पालना के बगैर तो आत्मा के अंदर, पौधे के अंदर भी वो ताकत नहीं आती। सिर्फ खाद पानी डालते रहो नहीं, देखभाल, स्नेह, प्यार। तब बाबा ने आज का दुनिया में बहुत सारी प्रॉपर्टी है, जो रूहानी स्नेह है उसके सामने उस प्रॉपर्टी का कोई वैल्यू नहीं है, ये वैल्यूएबल है। तो स्नेह क्या होता है? एक समझ से, एक दिखावा, एक बोलने का ज्ञान, एक प्रैक्टिकल। इतना ही नहीं, साकार अव्यक्त बाप दादा का भी इतना यहां ही नहीं देखा, अव्यक्त बाप दादा के साकार में तो देखा नहीं, अव्यक्त बाप दादा भी देखा। जब से हम आया 1978 में, सबसे पहले बाबा, बाबा के कमरे में आता था, 8-10 ही बैठ सकते थे, एक दो दफा वहां, उसके बाद हिस्ट्री हॉल। उस दिन से अंतिम शांतिवन जाने के पहले दिन तक ओम शांतिवन जब तक बाबा आया तब तक एक दफा भी मिस नहीं हुआ है, एक दफा भी। तब तक बाबा ने जब भी, भी बाबा मुरली हो गई तो टोली का डब्बा रखने जाता था मैं, सबसे पहले खोल के बाबा टोली हमको देता था। मैं देखता था बाबा बहुत सीरियस होके बैठा है, मैं चुपचाप रख के जाता था, मुड़ करके बुला करके भी एक दिन भी खाली हाथ नहीं। एक गायन है, बाबा भी कहता है मेरे सामने कोई भी आया खाली हाथ नहीं जाएगा। प्रूफ, मनुष्य प्रूफ चाहता है, विश्वास तब होता है ना, ऐसा कोई है। एक गायन है, मही बहुत कुछ महिमा कर सकते हैं, गायन बहुत कुछ है, प्रैक्टिकल चाहिए। तो बाप दादा के सामने भी और कितनी दफा कुछ भी पूछो तुरंत, ऐसे नहीं चुप रहा कुछ बोला ही नहीं, नहीं, एक दफा भी जब भी, भी हमने कुछ पूछा, हर प्रकार के प्रश्न पूछा, हर प्रकार का जवाब देता था। एक दफा बाबा ने अपने आप बोला कि बच्चे बहुत अच्छी सेवा करते हो, टोली दिया तो मेरे मन में था पूछो, लेकिन हम पूछने नहीं जाता था अपने आप। बाबा कुछ कहे तो बाबा किसी को कुछ सुनाओ तो लोग कहते हैं कभी साइंस की बात करता है। नहीं बच्चे, सुनाना चाहिए, ज्ञान की गुही बातें सुनाना चाहिए, लेकिन व्यक्ति को परख कर ज्ञान की गुही बातें बताना। अब व्यक्ति को मैं कैसे परखूं? तो ये बुद्धि में संकल्प आया, लेकिन मैंने पूछा नहीं।
उसके पहले दिन तक मनोहर दादी कहती थी, किसी को कोर्स कराते हो जो विदेशी सब लोग आते थे इधर, रोज कोर्स क्लास करना रोज था, नहीं तो हमको पहले पता नहीं था, मनोहर दादी ने सिखाया। तो कहती थी अरे एक घंटा अब हो गया आप यहाँ ही बैठे हो, ब्रेन फट तो नहीं जाएगा आपका। तो हम आत्मा का विस्तार से अच्छी तरह से ज्ञान सुनाना है। तो बाबा ने आज का ना ज्ञान की झोली भर लो, अगर भरी हुई है तो दान भी भरपूर करेंगे ना, कंजूसी तो नहीं करेंगे, अधूरा तो नहीं करेंगे, गड़बड़ी तो नहीं। तो बाबा ने उसको कहा दिल से, रुचि से, अच्छी तरह से, स्नेह से, रुचि से सेवा करो, उधर अहम नहीं है, क्योंकि हमको जैसे बाबा से मिला सब प्रकार से वैसे बाबा को। तो जब, जब मेरे दिल में, विचार में, बुद्धि में आया कि मैं कैसे परखूं, तुरंत उस दिन से ही, दूसरे दिन से ही पांच मिनट के अंदर आत्मा का लेसन फिनिश। जो एक घंटा लगता था, जो पांच प्रश्न आए, मैं कौन, मेरा रूप, ये मेरा नहीं, मैंने कभी सोचा ही नहीं है, सब कुछ बाबा ने सिखाया समय प्रति समय। जो भी संकल्प आया, आज बाबा ने मुरली में कहा बच्चों के हर संकल्प में विजय। संकल्प आया बाबा के सामने जाती था हर टाइम, हर बात स्पष्ट होती थी। तो ये पालना है, बाबा भी कैसी पालना करता है, दादी ने भी एक नहीं हजारों है। तो मुख्य मुख्य मैं बताता हूं कि दादी का आज पुण्य दिवस है, तो उसके अंदर दादी ने कैसी पालना किया है, कैसे धारणा अपने जीवन में लाई है। अभी कभी-कभी बाबा कहता है कि आप के दिल में बाबा हो, जैसे भक्ति में कहते हैं हनुमान ने खोल के दिखाया अपना दिल कि राम मेरे दिल में है। तो बाबा भी कहता है कि बच्चों के बुद्धि में बाबा रहना चाहिए, स्मृति में, जैसे स्मृति है वैसे वृत्ति, वैसे दृष्टि, वैसे कृति। तो उसका कोई प्रूफ है? किसी के स्मृति में निरंतर बाबा हो। एक है बॉडी कॉन्शियस, देह अभिमान, एक है गॉड कॉन्शियस। तो उसका एक प्रैक्टिकल प्रूफ चाहिए। तो विश्वास होता है कि ऐसे कर्म करते हुए भी एक कर्म कॉन्शियस, कर्मों में लिप्त रहते हैं हम। तो कर्म करते हुए कर्म योग कहा, कर्म करते हुए भी कर्मों में लिप्त नहीं है। तो कर्म करते हुए गॉड कॉन्शियस हो सकता है, कैसे होंगे सोच लो आप। कहना ज्ञान सुनने के लिए ठीक है, तो प्रैक्टिकल में कैसे होगा? तो उसका एक दिन मैंने प्रैक्टिकल सीखा कैसे, कैसे परिवार से बड़ों से, आज बाबा ने कहा निमित्त बड़े भाइयों से, बहन दादियों से सीखो। किससे सीखो कहा?
अनन्य बच्चों से। तो क्या-क्या सीखा? तो मैंने देखा एक दिन दादी मुरली के नाश्ते के बाद या पहले भी लेटर लिखती थी, दीदी दादी मुरली के पॉइंट। तो दादी लिख रही थी, मैं आया सामने, देखा दादी ऐसी करके लिख रहे, देख के चला गया, दादी ने मोड़ के देखा नहीं, चला गया। फिर पाँच मिनट के बाद दोबारा आया तो भी दादी ने मुड़ के देखा नहीं, तो लिख रहे थे, लेकिन मुख से एक शब्द बोला, आओ बच्चे। दादी ने आओ इतने नहीं, आओ बच्चे। She was in God conscious. स्मृति में कौन? जैसे बाप लिख रहा है, बाप के स्मृति में कर्म कर रहा है, आओ बच्चे। मुड़ के नहीं देखा, पहले आके गया, पांच मिनट के बाद दोबारा आया। तो स्मृति में क्या है? कर्म करते हुए भी तब कहा कर्म पद्मों की कमाई जमा करता है। एक एक कर्म, एक एक सेवा, दुनिया में बहुत लोग सेवा करता है। तो कर्म करते समय, लिखते समय, ज्ञान भी कुछ भी करो, हम किस स्मृति में है? स्मृति जवाब देती है। स्मृति भाग्य बना, श्रेष्ठ स्मृति से ही दृष्टि, वृत्ति, बोल, कर्म सब आता है। तो कर्मों में पता चलता है किस स्मृति में हो आप, वो पद्मों की कमाई जमा करता है। तो निरंतर बाबा दादी के साथ स्मृति में बाबा साथ था, प्रूफ, आत्मविश्वास होता है। ऐसे कोई प्रूफ है? हाँ। तो लिखते हुए भी आओ बच्चे। तो हमें इससे सीखना होता है कि कर्म करते हम भी ऐसे बाबा के स्मृति में रहते हुए अगर कर्म करते हैं, वो कर्म श्रेष्ठ कर्म कहा। तो श्रेष्ठ कर्म करना चाहिए, हर एक चाहता है, ज्ञान भी है, लेकिन उसकी विधि तरीका क्या चीज है, ये ऐसा कौन करता है कि प्रूफ चाहिए, हमको विश्वास चाहिए। क्योंकि अब हम सुनने से नहीं होता है, देखना पड़ता है, फॉलो करना सहज, सहज है। We want to सी, हर चीज हम देखना चाहते हैं। सुना है, पढ़ा भी है, इतना विश्वास नहीं होता। इसलिए इंग्लिश में कहते हैं सत्य क्या है? क्या है सत्य? You must see and you must listen at the same time. एक साथ देखा भी आपने, सुना भी। देखा कुछ भ्रम हो सकता है, सुना और किसी का आवाज हो सकता है, नहीं, दोनों एक साथ, सुना भी और देखा भी। मनुष्य आज प्रैक्टिकल देखना चाहता है कि हर चीज फॉलो करना बहुत सहज है। तो दादी के द्वारा कैसी प्रैक्टिकल ईश्वरीय पालना, ईश्वर के हम बाबा के बनने के बाद इस ईश्वरीय परिवार के नियम भी है, तो वो प्रैक्टिकल जीवन में कि पालना से बच्चे कैसे, सिर्फ ज्ञान है, हाँ ज्ञान भी तब जाता है, सुनने तक ही है, वो आचरण में एकदम नहीं आता है। तो ज्ञान के अंदर पूरा विश्वास होने के लिए भी पालना चाहिए, उसको स्नेह कहते हैं, वो ईश्वरीय स्नेह। ऐसे इतना भी नहीं, ज्ञान की लेन देन भी। तो जब भी, भी दादी खाली होती थी, ग्यारह बजे दादी का फिक्स था, ग्यारह बजे बुलाएंगी पांच छह भाई बहन को किचन में, सभी ग्यारह बजे के बाद खाली, थोड़े लोग थे शुरू में। तो पूछती थी, अगर योग में बैठे हुए प्रश्न करते, अपनी दिल की बात बताती थी, कहती योग में बैठे हुए अगर सेवा का विचार आया, क्या ये भी योग है? नहीं, बाबा की सेवा है ना, और किसी के नहीं, देहधारी के नहीं, बाबा की सेवा के विचार आए तो ये भी योग है ना? नहीं, क्यों? और किसी के नहीं आया तो सेवा तो बाबा की याद आया। तो कहती थी नहीं, आप और बाप, सेवा भी नहीं, ज्ञान भी नहीं, और कुछ नहीं। हर प्रकार की बातें अपने दिल की भी। कहती है हम योग में बैठते हैं, दादी अपनी बताती थी, मैं बैठती हूँ तो सेवा ये करना ये करना, कितनी सेवा थी, तो उसके विचार चलते हैं, अपने दिल के अपने को क्लैरिफाई करती थी, शेयर करती थी। और इतना भी नहीं, परिवार को, हर एक मधुबन निवासियों को अपना समझती थी, ये पराया, ये सेवादारी, ये काम करने वाले नहीं। कोई भी चीज के लेती है, देखो एक कार लेनी होती है तो पहले दिन शाम को क्लास करेंगे, क्लास में सबको पूछेंगी किस कलर का कार लेना चाहिए, किस कंपनी का लेना चाहिए, वो बुकिंग हो गया, सब कुछ हो गया है, कल आने वाली है, लेकिन परिवार का दिल जीतने के लिए लेने से पहले कहेंगे किस कलर का होना चाहिए। कोई कहेगा दादी वाइट लेंगे तो जल्दी काला लगेगा, थोड़ा क्रीमी कलर होना चाहिए, क्योंकि जितने लोग हैं उतने मत भी है। लेकिन फिर कहेंगे कौन, सभी लोग कहते सभी के हाथ उठाओ, माना हर एक को अपना, तभी भी लगेगा दादी अपने मत से नहीं करती है, अपने को जो अच्छा लगा किया नहीं, हर बात, हर कर्म, हर चीज हर एक को पूछते तो वह संगठन बना रहा। तब कहा कि छोटी आई दादी की थी, बॉम्बे में थी, उनसे भी बड़ी बिशांता दादी थी, विजेंद्रा दादी, दादा बाबा की बहू दीदी थी, कितने बड़े बड़े चंद्रमणि दादी थी, तो भी बाबा ने दादी को बॉम्बे से लाया, तो भी दादी ने सभी को अपने साथ अकेले नहीं, सबको हर चीज पूछ करके। कभी नहीं कहती ये मेरा विचार है, आप अपना विचार बताओ, फिर आपके विचार में हाँ अपना सहमति, मैं ऐसा चाहती हूं, अपनी बात बताकर फिर आपसे पूछना नहीं। उसको कहा सरल स्वभाव, इजी नेचर। तो हमारे जीवन के अंदर हमें कैसे चाहे, कैसे सीखेंगे आप, कौन कौन करता है ऐसा? इतना भी नहीं, एक दिन देखो मैं शांतिवन जा रहा था, ऐसे ही दादी कार से जा रही थी। इजी नेचर, सरल स्वभाव का अर्थ क्या है? कहते हैं ऑलवेज अवेलेबल, सदा, कभी भी जाओ आप, किसी समय जाओ, किसी को पूछने की भी जरूरत नहीं। इवन मैंने देखा दादी ने एक बार बुलाया, दादी स्नान करे थी सवेरे छह बजे, हम मुरली क्लास दादी साढ़े छह बजे तैयार होती है तब तक जाऊंगा, पांच मिनट पहले गया तो भी देखा दादी स्नान करके कपड़े पहन रहे थे। अरे आओ, हमने कहा दादी बताओ क्या कहना है, मैं बाहर हूं। नहीं आओ अंदर। और अपनी बात हर प्रकार से स्पष्ट। एक दिन मैं जा रहा था कहीं, हमने कहा दादी आज शाम को तो मैं उधर जा रहा हूं, गाड़ी रिपेयर करने देना है, तो पैसे लिया, हमने कहा नहीं बाद में देंगे, नहीं नहीं दे दो, चक वहां ही गाड़ी में ही सिग्नेचर करके दिया। माना जहां समय चाहिए, बाद में आओ, ऑफिस में नहीं, ऑलवेज अवेलेबल। किसी समय किसी को कुछ भी कुछ कहना भी है, आओ तुरंत, कल नहीं बाद में नहीं, तुरंत दान महापुण्य हम कहते हैं। ऐसे किया हुआ प्रूफ है। तो क्या जब मनुष्य को आज इतने भाई बहनें समर्पित हुए मधुबन में भी, किस आधार से क्या मिला? वो स्नेह, निस्वार्थ, अपना समझ करके। जैसे भगवान माँ बाप हम कहते हैं, तो भगवान माँ बाप के जैसे ही ऐसे ब्रह्मा बाबा ने बच्चों की 400 बच्चों के कैसी पालना किया सुनते हैं। तो वो दादी के दो इवन का हमें देखा एक बार शुरू में अमेरिका से एक बहुत बड़ा सीडलेस अमृत आया, बहुत मेरे ख्याल से 80 से पहले। तो दादी ने एक एक पीस करके हर एक के कमरे में भेजा, एक ही आया था पीस सीडलेस। उसके बाद बहुत दफा आया, हर चीज कोई भी मधुबन में नहीं कुछ आई, अकेले नहीं, परिवार। तो कहते one God one family, practical proof देखो।
नित याद करो मन से शिव को नित याद करो मन से शिव।
omshanti. लास्ट में और एक कि पालना क्या चीज़ होती है। जैसे मैं अमेरिका जा रहा था तो दादी बुलाकर कहती है कि जैसे माँ बच्चों को कैसे समझाते, कहते हैं एड्रेस बुक एक ही नहीं, हर जगह पर अलग-अलग जाओ, बाय चांस आपको कोई रिसीव करने नहीं आए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि एड्रेस बुक पर देख लो, फ़ोन करो, एक ही नहीं रखो, एक लगेज में रखो, एक हाथ में रखो, एक और एक जगह, तीन चार एड्रेस बुक रखो। और अमेरिका जाते समय, उसके पहले ऑस्ट्रेलिया भी गया, बहुत जगह गया, तो पैसे की जरूरत नहीं, यहाँ बैठे वहाँ उतरना है, उधर ले-, लेने आता है, यहाँ छोड़ने जाता है। तो मैं जब जा रहा था तो मैं कुछ पता नहीं था डॉलर्स भी ले जाना है, कुछ नहीं लिया। जब मैं निकलने लगा तब दादी ने, अबूर शांतिवन गई थी दादी, फ़ोन किया, अरे आपने ड-, पैसे डॉलर भी लिया पैसे? हमने कहा जरूरत नहीं दादी, यहाँ से बैठे वहाँ उतरना है, वहाँ लेने आएंगे। नहीं डॉलर चाहिए वहाँ, वहाँ आपको ट्रॉली लेना है तो एक डॉलर डालेंगे तो ट्रॉली मिलेगी, नहीं तो सूटकेस कैसे ले जाएंगे, आप खींच के ले जाएगा। नहीं डॉलर ले लो। माना पालना, उनको चिंता, हमको चिंता नहीं किसी की। जैसे माँ बाप को चिंता है बच्चों की, किसी पालना क्या चीज है वो समझना है कि वो हमें अभी पूछना चाहिए कि क्या हम ब्राह्मण बच्चे आपस में वो पालना चाहिए। सुनना, सुनने के लिए ठीक है, तो हम आचरण में। तो आज बाबा ने उसके लिए कहा सेवा जो करते हो, हम इनकी सेवा नहीं करते हैं, हम आपकी नहीं करते हैं, हम शिव बाबा के श्रीमत के अनुसार भगवान की सेवा करते हैं। ये अगर स्मृति है तो निस्वार्थ सेवा है। यहाँ व्यक्ति परिस्थिति किसी के प्रभाव में नहीं आएंगे। जो भी कुछ करते हो, दान करते हो, कुछ भी करो, पद्मों की कमाई तब है कि स्मृति चाहिए। नहीं तो दुनिया में बहुत लोग दान करते हैं, बहुत लोग कुछ करते हैं। तो कोई भी काम करो, बुद्धि के अंदर ये स्मृति चाहिए कि मैं किसके अनुसार कर रहा हूं, किसके लिए कर रहा हूं। तो स्मृति में वो है। और उसने कहा, तब कहा कर्म करते हुए भगवान को साथ रखो। कंबाइंड का कंबाइंड वो कैसे रहेगा? तो स्मृति में मैं किसके कहने अनुसार काम कर रहा हूं, सेवा कर रहा हूं। तो निस्वार्थ भाव पद्मों की, तब निस्वार्थ हो सकता नहीं। इनको कर, इनके लिए कर रहा हूं, ये बहुत अच्छे है, ये ठीक नहीं है। किसी व्यक्ति वस्तु के प्रभाव में आकर के प्रभावित हो जाते हैं। कोई बहुत बड़ा मिनिस्टर है, कोई करोड़पति है, कोई ऐसा है, कोई मिनिस्टर है, कोई और कुछ है, नहीं, किसी के प्रभाव नहीं है, किससे कुछ नहीं, शिव बाबा के श्रीमत के अनुसार। उसका भी मैं आपको एक उदाहरण बताऊं, अगर ये स्मृति में है तो आप कुछ जानते नहीं हो। तो बाबा कहता है मैं कैसे करण करावन हार। आज बाबा ने कहा मैं बच्चों की सेवा के लिए संगम पर उपस्थित हूं, अवेलेबल बच्चों की सेवा के लिए। कैसे करता है पूछेंगे आप। बहुत शुरू में मैं मधुबन में आया, एक साल भी नहीं हुआ था कि जर्मनी से एक ग्रुप आया, कपल, परिवार। तो दादी ने कहा कि आप इनसे मिलो, तो मैं उनको झोपड़ी में लेकर के बैठा। तो बैठा तो उन्होंने एक प्रश्न पूछा कि वो थोड़ा कुछ बाहर का जानते थे, मीडिया वाले जैसे थे। तो उन्हें कहा, उन्होंने कहा व्हाट इज थॉट पावर. मैंने कभी ये शब्द सुना भी नहीं था। तो थॉट पावर क्या है, संकल्प शक्ति क्या है। एक घंटा उनको इंग्लिश में समझाया। और जब मैं सुना करके बाहर आया तो दादी को मिलाने ले जा रहा, तब मैं सोचा आज ये थॉट पावर मैंने कभी सुना भी नहीं शब्द, तो ये क्या, कैसे मैंने एक घंटा सुनाया। मुझे ही अपने आप रियलाइज हो रहा था कैसे क्या सुनाया मैंने, और वो बहुत खुश। तो भगवो कैसे तब मुझे समझ में आया प्रैक्टिकल, कैसे बाबा काम करता है, कैसे सेवा करता है। ये शुरू में ही, एक साल भी नहीं हुआ था आकर के, तो कैसे बच्चों के द्वारा, अगर आप, मैंने सोचा मैंने कभी सुना भी नहीं, क्या सुनाऊं। अभी दादी ने बुलाया, कहा इनसे मिल, इनसे आप कुछ सुनाओ। तो बाबा की झोपड़ी में बैठे, बाबा को कहा बाबा मैं क्या सुना, और उन्होंने भी ऐसे प्रश्न पूछा। तो बाबा सेवा पर उपस्थित है, सेवा कैसे करता है। तब नाम है करण करावनहार। सिर्फ इतना चाहिए कि आज का किसी भी, भी स्वार्थ अहम नहीं है, मैं वो आता है, इतना कहना सहज नहीं है। मैं आएगा ही। बाबूजी को पूछे मोबाइल किसका है, तुरंत कहेगा मेरा, है ना, औरों का थोड़ी कहेगा। इतना नेचुरल हो चुका है आज सारे कल्प का, सतयुग से लेकर, तो इतना जल्दी नहीं जाता है। फिर भी कि अभ्यास बार बार, दो ही शब्द है, मैं और मेरा। ये दो शब्द को अगर हम अपने बुद्धि से जितना कम यूज करते हैं, बाहर से नहीं, कोई पूछता है तो जरूर बताओ मेरा बेटा मेरा पति, बुद्धि में मेरा, मैं और मेरा यहां कुछ नहीं है, नहीं है भाई जी आपका कुछ नहीं है, एक चीज तो आपकी है, बताओ कौन सी है वो?
बाबा आपका थोड़ी, वो हमारा है। <laughs> आप अपना थोड़ी कह सकते, वो तो सबका है, हमारा है। आपका कुछ बताओ वीर जी, बताओ वीर जी, आपका कुछ है? हाँ, एक चीज आपकी है, आप कह सकते हो मेरा कुछ नहीं, लेकिन एक तो आपका है, न वो आपको छोड़ेगा न आप उसको छोड़ सकता है। आपके किए हुए कर्म, चाहे लाख करो चतुराई, लेप मिटे ना रे भाई, ये किए हुए कर्म आपके जरूर है। बाकी इस दुनिया में मैं और मेरा, ये दो शब्द को समझकर अगर बुद्धि से आप परिवर्तन करते हो तो पांच विकार कल से खत्म। पांच विकारों की जो जननी है मैं और मेरा, जो बाबा ने आज का हर घर में शांति या स्वर्ग हो, तो शांति कब? शांति कुछ भी नहीं है, मेरा कुछ भी नहीं, मैंने कुछ का मानता नहीं है, मेरा सुनता नहीं है, तब मेरा सुनाने आ गया, वहां अंदर शुरू होता पहले, फिर बाहर आता है। मेरा कुछ है नहीं, सुनाया ठीक है, बाबा के बच्चे बुद्धि के अंदर ड्रामा का ज्ञान है, तो ज्ञान सुनकर यूज करना। तो सबसे पहले तो बाबा ने कहा, आज बाबा ने कहा बाप पढ़ाता भी है और पवित्रता भी है। तो पढ़ाई सुनने से आधा कल्प से हम सुनते आए, कितने रामायण महाभारत गीता क्या नहीं सुना। तो सुनना पढ़ना सब कुछ नहीं है, समझ, समझ करके आचरण। तो ये पढ़ाई पढ़ेंगे लिखेंगे बनेंगे नवाब का। इसलिए जो ईश्वरीय नियम के अंदर सबसे पहले पढ़ाई चाहिए। जो हम चाहते नियम क्या है, यहां धारणा क्या है, पढ़ाई चाहिए। कि पढ़ाई नहीं है, ज्ञान जो सुना, और ज्ञान बहुत कुछ बाबा बहुत सारे श्रीमत देता है, वो सब नहीं जाएगा। भगवान के एक बूंद के प्यास, एक ही बूंद बस रोज। जैसे माँ बाप ने बच्चों को कुछ कहा तुरंत करता है, आज का आज, तो कहेंगे सुपूत बच्चा, हाँ करता है, करता ही नहीं कुछ, भूल गया, बहुत सारे कारण बताएंगे, तो उसको सुपूत कहेंगे नहीं ना, वारिस कहेंगे, अधिकारी कहेंगे। तो यहां एक ही बस, कोई भी आपके इच्छा के अनुसार। तो पढ़ाई ज्ञान क्या कहेंगे आप, एक शब्द ले लो जो आपको अच्छा लगा। ऐसे नहीं वरदान ही करना चाहिए, यही लेना चाहिए, वो सब नहीं हो सकता है, हम नहीं खा सकते हैं। अगर ये भाई जी दो रोटी खाता है आप भी खा लो, नहीं, मैं एक ही रोटी खा सकता हूँ। हर एक के अपनी एबिलिटी है, लक्ष्य है, ताकत है, हर एक एक जैसा, सभी एक जैसा नहीं हो सकता है। तो आपके इच्छा के अनुसार सारी मुरली से एक शब्द नोट करो और अपने पास रखो, उसका चिंतन करो। तो क्योंकि अपने आप वो ज्ञान सुनने से नहीं आएगा, प्लानिंग करना पड़ता है।
उसके पहले सोचना पड़ता है। चिंतन के अर्थ है प्लानिंग। तो प्लान करें, ये बात बाबा ने कहा, गुस्सा नहीं करो, कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता, वो ऐसे कर रहा है, वो ऐसे कर रहा है। तो आप सोचते हो अगर उसने गुस्सा किया तो मुझे क्या करना चाहिए, अगर उसने ऐसा किया मुझे क्या करना चाहिए। प्लानिंग का, उसी को चिंतन कहते हैं। हर कर्म के लिए पहले प्लानिंग करना पड़ता है। ज्ञान सुनने के बाद कि ये मैं कैसे करूं, यहां से नाश्ता करने जाते हो, अंदर ही अंदर चलना चाहिए। इसको बुद्धि के अंदर चिंतन चलता है, प्लानिंग करता हो, ये कैसे करो। फिर इतना ही नहीं है, फिर एक दूसरों से शेयर करो कि आज बाबा ने ऐसे कहा, क्या ऐसे आप कर सकते हो, करना चाहिए, तो वो भी अपना विचार बताएगा। शेयर जरूर करना, तब संस्कार बनते हैं। ज्ञान के अविनाशी संस्कार बनाओ। अब हमारे अंदर कौन से संस्कार बने? पर चिंतन, निंदा, ये ऐसा वो ऐसा, इसने ऐसा कहा उसने ऐसा कहा, हाँ ये भरा हुआ है। तो ज्ञान का चिंतन, ज्ञान के अविनाश, और ये सारे कल्प के अंदर काम में आने वाले, इसलिए कहा अविनाशी धन है ये ज्ञान धन दान करो, रखो नहीं। सुन के मैंने सुना, मैंने दस दफा पढ़ा, कोई फायदा नहीं है। Listening, reading is not everything. वो अंदर जाता नहीं है। सुन लिया, पढ़ लिया, बस हो गया, पानी के ऊपर लकीर निकल गए वो। अगर वो पत्थर के ऊपर होना चाहिए, परमानेंट अंदर होना चाहिए, तो चिंतन, प्लानिंग भी करो, चिंतन भी और वर्णन करो, औरों के साथ लेन देन करो, बात करो, लेकिन ज्ञान के अलावा इधर उधर की करना नहीं। आज बाबा ने ये कहा, दस लोगों को पूछो। कभी पूछते हो? कभी नहीं, ये आदत नहीं है। ब्राह्मण उसको कहा, उनके जीवन की जो मर्यादा है, नियम है, ज्ञान की बात करो, उसके हाथ में ज्ञान दिखाते हैं, मुख पर सरस्वती कहते ब्राह्मणों के मुख पर। तो ज्ञान रतन पूछ लो अपने आप को, ब्राह्मण कहते हो तो क्या मेरे मुख से सदा ये निकलता है, ज्ञान निकलता है कि और बातें निकलती है? तब बाबा ने आज कहा, अपने दिल से पूछो, अपने आप से पूछो, मैं क्या कर रहा हूं, मैं कहां हूं? क्योंकि सच्चे दिल पर साहिब राजी है। सच्चाई क्या है कि मैं क्या कर रहा हूं? ज्ञान बहुत कुछ कहता है, बहुत कुछ को, बहुत कुछ लोग कहता है, तो मैं क्या कर रहा हूं उसमें एक ये नीति ये चाहिए। दूसरा एक चाहिए कि आज ज्ञान है, पता है हमको गुस्सा नहीं करना चाहिए, तो भी समय परिस्थिति आती है, उस समय न चाहते हुए हो जाता है। क्यों? अंदर संस्कार है। उसके लिए क्या चाहिए?
ज्ञान तो है, सुना तो है, लिखा तो है, तो उसके लिए क्या चाहिए? पावरफुल ब्रेक चाहिए, है ना। अचानक कोई गलत रास्ते पर गाड़ी चलाता है तो पावरफुल आपको, उनको बोल के फायदा नहीं है, है ना, आपको ब्रेक लगाना है, तो उसको बाबा फुल स्टॉप कहता है। तो वो कौन करेगा ब्रेक? पावर चाहिए, पावर ब्रेक का। तो बुद्धि के अंदर बुद्धि बल चाहिए, योग बल चाहिए। अब योग बल के लिए आप पूछेंगे, सिर्फ योग करो, योग में बैठते नींद आती है, व्यर्थ विचार चलता है, बहुत कुछ होता है, माया रावण कारण नहीं। तो योग ऐसा नहीं है, इतना सिंपल है। आज एक ही दिन करो और देख लो आप, आज रात शाम को आप योग में बैठेंगे तो कैसे मन बुद्धि अपने आप जहां लगाना चाहो लगा सकते हो, क्योंकि विधि से सिद्धि है, हर चीज के लिए विधि है। और इतनी सिंपल चीज है, भगवान मेहनत करना नहीं सिखाता है, लेकिन हमारे अंदर आदत पड़ी है कि पत्थर तोड़ने की, मेहनत का खाना खाने की, क्योंकि पसीना आता है तो वो खाना बहुत मीठा है, ऐसे देंगे ऐसे खाएंगे तो वो नहीं है, तो मेहनत करके खाने की आदत बनी है। तो यहां ऐसा नहीं, भगवान खिला पालना करने आए माँ बाप के रूप में, इतने सिंपल, कुछ नहीं है। जैसे आपके पास मोबाइल है, मेरे पास भी है, बात कर सकते हो? कर सकते हो? हाँ हाँ, आप कहते हो मैं बाबा से बात करता हूं, तो बाबा का नंबर है, आपका आवाज बाबा के पास जाता है तो कैसे जाता है? कौन सा नंबर है आपके पास? जीरो। जीरो पहले था, अभी जीरो चला गया। हाँ, जीरो तो निकाल दिया। और बताओ, किसी के पास नंबर है? हाँ, बिंदु तो अभी तो नहीं है, पहले था वो दो जीरो लगाओ, हाँ वो चला गया। हाँ, बाबा का नंबर किसी के पास, किसने कहा बड़ौदा वालों के पास मिलेगा। बड़ौदा माना वेल एजुकेटेड कहा, एजुकेटेड सिटी है। हाँ, दो सिटी है दो भारत के अंदर, एक पूना और एक बड़ौदा का नाम आता है एजुकेशन के अंदर। तो बताओ बाबा का नंबर किसी के पास है? तो आप कहते हैं हम बाबा से योग लगाते हैं, तो रोज मुरली में बाबा सिखा बताता है, उस पर ध्यान नहीं जाता हमारा, क्योंकि सहज रोज आता है ना। अपने को ईश्वरीय विश्वविद्यालय के अंदर, brahmakumaris के अंदर राजयोग क्या एक शब्द है, रोज आता है। अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। आता है रोज आता है कि कभी कभी आता है? तो करते हो ऐसा? ऐसा कोई करता है तो बताओ, करते हो? कैसे करते हो बताओ, मुझे आता है नहीं बताओ। आत्मा समझ बाबा को याद कैसे करते हो? अभी आप मुझे तो दिखाई देता, बहन जी आप, भाई तो नहीं कहेगा, तो आप कहते भाई जी मुझे समझो, तो आपको मैं कैसे समझूं? तो आप कैसे समझते हो आत्मा को? आत्मा समझकर तो बाबा को याद करो, आत्मा कैसे समझते हो बताओ?
तो आत्मा तो है आप, तो आत्मा को समझना कैसे? आप बहन जी तो है, तो बहन जी को मैं कैसे समझूं? भाई जी नहीं ना, बहन जी है ना, तो बहन जी कहते हैं मुझे समझो। तो आपको समझने के लिए एक विधि है ना। बहन जी आपका नाम, आप कहाँ से आई, आप क्या करते हो, अब मुझे आप कौन है समझ में आया। यही है ना विधि, सही है कि गलत है? समझना कैसे? आत्मा तो हो, लेकिन मैं कौन सी आत्मा हूं? पाप आत्मा हूं, पुण्य आत्मा हूं, देव आत्मा हूं। मैं तो कहूंगा आप तो फरिश्ते हो, आप तो देवता हो, आप एडवांस पार्टी में जाने वाले हो, तो मैंने कहने से आप नहीं बनेंगी, है ना। You know better than me what you are. आप अपने आप को जानते हो, मैं कौन सी आत्मा हूं। तब कहा अपने आप से पूछो। इसकी व्यवस्था के अंदर अर्थ है। ये क्यों कहा? बहुत लोग महिमा कर सकेंगे, बहुत लोग बताएंगे कुछ, आप जानते हो, आपका दिल सत्य बोलता है, उनसे पूछो मैं कौन, वो बताएगा मैंने, मैं ऐसा हूं, मैंने ऐसे किया, मेरे ऐसे संस्कार, वो सत्य बताएगा। तो पहली व्यवस्था यहां है कि अपने को समझो पहला। मार्केट में क्यों जा रहे हो आप? ये ये चीज लाने के लिए। प्रिपरेशन पहला होता है, लक्ष्य होता है। स्कूल में क्यों जा रहे हो, ये नौकरी क्यों कर रहे हो, ये पढ़ाई क्यों कर रहे हो? तो यहां तो आपको पता होना, क्योंकि दुनिया में एक नियम है, unless you realise there is no change. जब तक आपने महसूस नहीं किया मेरे अंदर पाप है, मेरे अंदर बीमारी है, तब तक आप डॉक्टर के पास या उन्होंने जो कहा उस विधि पूर्वक दवाई नहीं लेते हैं। बिकॉज मैंने रियलाइज नहीं किया मैं बीमार हूं, दवाई दे रहा है, दिया है, ले लिया है, रख दिया है, खाएंगे। महसूस होना जरूरी है, इसलिए ये भरा हुआ है अंदर। तो इसके लिए पहले पूछो मैं कौन, विधि है। तो पांच मिनट बाबा के पांच नंबर है, भूलना नहीं कभी भी। अगर जब तक ये नंबर आपने डायल नहीं किया तो आपके आवाज ऊपर नहीं जाएगा। भले दस घंटे योग करो, आपके विचार हॉरिजॉन्टल जाएगा, ऊपर नहीं जाएगा। इसलिए बाबा ने कहा साधु सन्यासी विश्वामित्र ने भी कितनी तपस्या किया, एक क्रोध को जीत नहीं सका। तो भगवान नहीं तो स्वामी विवेकानंद ने भी राजयोग सिखाया है, तो शिव बाबा के कौन सा राजयोग सिखा रहा है? हाँ, यहां बुद्धि योग का, ज्ञान को अच्छी तरह समझना, दिल मेरे से लगाओ कहा, बुद्धि मेरे से लगाओ कहा। तब शिव बाबा आया कि बच्चों को बुद्धि बुद्धि देने के लिए आया। मन तो था पहले, मन एकाग्र करो नहीं कहा, ये दुनिया कहती है। तो इसलिए भारत के अंदर एक हाथ से नमस्ते नहीं करते, दो हाथ। तो आत्मा को भी दो हाथ है, पता है कौन से है वो? हाँ, एक मन। तो इन दोनों को एक करो, एकाग्रता, तब व्यर्थ विकल्प माया रावण कुछ नहीं आता है। इतना दिन हम क्या करते हैं, मन में चिंतन करते हैं जरूर, मैं आत्मा हूं ज्योतिर्बिंदु, अरे आज उसको फोन करना था, आता है ना, माया आया रावण आया, क्यों? बुद्धि को काम में नहीं लेते, दुनिया का योग सीखते हो। तो बाबा का ज्ञान है योग, इन दोनों को पहले एक करो। अगर मैं भाई जी को देखते बात कर रहा हूं तो वो इधर उधर नहीं देख सकता हूं, कभी भी मैं कुछ पूछ सकता हूं, मैं इधर देख ही नहीं रहा हूं, खाली व्यक्ति। हाँ, तो बुद्धि के अंदर माया रावण आने का कारण विधि नहीं जानते हो, नहीं तो भगवान ने जो विधि बताया उसके अंदर कोई भी तक कमी हो नहीं सकती, परफेक्ट है वो। कि परफेक्ट व्यक्ति परफेक्ट विधि बताता है। हमको परफेक्ट व्यक्ति नहीं चाहिए, आप इम्परफेक्ट ही चाहिए, है ना, आदत बन गई। तो हमको परफेक्ट व्यक्ति, संपूर्ण संपूर्ण ज्ञान है, बैठते ही इतना सहज है। गुजराती में आप उसको स्वाध्याय कहते हो। स्व का अध्ययन करो, बैठते ही पूछो आराम से, दस पांच पंद्रह मिनट, एक घंटा भी नहीं, क्योंकि पता है शरीर से जमीन पर बैठ नहीं सकते हो, जमीन पर नहीं बैठो, पहले बैठते समय सोचो, पांच मिनट का आए गए। योग में ये नहीं करो, आप आते जाते हो कितने लोगों को डिस्टर्ब होता है, दूसरों को भी डिस्टर्ब होता है ना, बीच में आप उसको हिलाते हो। पहले जाते समय सोचो मुझे कितना समय बैठना है, मैं दस मिनट के ऊपर नहीं बैठ सकता, पीछे बैठो, मेरे आना जाने से दूसरों को डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। कि ये संगम का सारे कल्प का आधार है। जैसे खाना खाते समय डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, है ना, सोते समय कभी सो गए किसी को हिला उठाना नहीं चाहिए, बहुत बड़ा पाप समझता है। तो इसके लिए योग एक कमाई है। ऐसी जगह पर बैठो, मेरे कारण उठे, बैठते समय सोचो कहां जा रहे हैं हम, किसके लिए बैठे, पहले प्लान करके आओ। और योग में आते हो किसी को मोबाइल की जरूरत है? मुरली क्लास और योग में मोबाइल है चाहिए जरूरी, जहां थोड़े लोगों को चाहिए, जो जिसको चाहिए वो हाथ उठाओ रखो। हाँ हाँ, क्योंकि उसके भी वाइब्रेशंस है, स्विच ऑफ है, साइलेंस पर रखा तो रोए कर आवाज करता है, तो अटेंशन जाता है, उसके अंदर भी करंट है, हैवी वेव्स है, वो वेव्स आपको काम नहीं करने देगा। तो उसके लिए घर कमरे में रखो मोबाइल, मुरली और योग। इस समय कई अच्छी चीज भी है, लेकिन उसको भी कहाँ यूज करना चाहिए कहाँ नहीं करना चाहिए, उससे बहुत सारे नुकसान है। तो ये समझना, क्योंकि अभी शिविर वाले तो नहीं हो, बाबा के पच्चे पक्के हो, नियम मर्यादा का नियम मर्यादा तो क्या चीज है ये, ये सिंपल चीज आज है जो हमारे ज्ञान योग में विघ्न है।
बार बार क्या करना है, घड़ी लगी हुई है हर जगह पर, घड़ी भी देखने की जरूरत नहीं। दो काम करो, क्योंकि योग के अंदर पहले कहा इंद्रियों जीत कहते हैं, इंद्रियों जीत मैंने एकदम नहीं होता है। पहले सिंपल बैठने के लिए देखो मैं कितना समय बैठ सकता हूं, जगह देखकर बैठो, मैं इधर बैठूं, मेरे कारण दूसरों को डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। पांच मिनट बैठते हो, दस सोच के अंदर घुसते समय सोच के डाइनिंग टेबल पर नहीं जा रहे हो, कहां जा रहे हो, है ना। एक दूसरों को डिस्टर्ब नहीं, किसी के सामने जाए पीछे से आओ, मैं कितना बैठ सकता हूं, सोच के बैठो। और बैठते ही क्या करना, क्यों विधि नहीं है। मैंने कहा देखा क्यों योग में लगता है, आप बैठे ऐसे कुछ विचार प्लान करके नहीं आए, कुछ विधि चाहिए। तब बाबा ने कहा मन और बुद्धि को ज्ञान के आधार से चलाओ, नहीं तो मन बुद्धि चलेंगे जरूर, आपको चलाएंगी। अपने पुरानी दुनिया में ले, उधर नींद आएंगी या व्यर्थ विकल्प आएंगे जरूर। तो आप बैठ नहीं सकते, दो मिनट बैठे तुरंत उठ के चले जाएंगे, क्योंकि पाव दस शरीर का भान आएगा, शरीर के विचार आएंगे, टिक नहीं सकते हो। नहीं तो योग करने के लिए इतने सवेरे उठ करके दौड़ दौड़ के आके बैठे, पंद्रह मिनट आधा घंटा तो बैठो एक जगह पर, है बैठना चाहिए, बैठ सकते हो पंद्रह मिनट भी। मैं देखता हूं दो मिनट बैठे उठ के, एक उठा एक आया, उसी में चल रहा है, उसी में टाइम चला गया, है ना। तो मना अभी मैं सकता भट्टी करना है, भट्टी मीन्स कौन, साधारण नहीं, कम से कम पांच साल पुराने हैं। अगर उनके अंदर ये डिसिप्लिन नहीं तो और किसके पर होंगे, राइट, है ना। नियम मर्यादा तो एक अच्छे तरह से जानो, ये पहले डिसिप्लिन। सवेरे योग में बैठते हो, अच्छी जगह पर बैठो जहां मैं बैठ सकता हूं, मेरे कारण दूसरों को डिस्टर्ब नहीं हो, कितना मिनट बैठ सकता हूं मैं, कहां बैठना चाहिए। और बीच में बैठते ही शुरू करो, बात करना शुरू करो, कुछ नहीं, इतना सिंपल है। अब पंद्रह मिनट आप एक जगह बैठ सकते हो कम से कम, कितना बुजुर्ग भी हो, एक घंटा नहीं। हाँ, जो माताएं हैं कुछ भी नहीं जानते उनके लिए भी है, बैठो बाबा से बात करो। जैसे भक्ति में जानते हो, मंदिर में बाबा आप ऐसे हो, बाबा की महिमा करते रहो, कोई अर्ज नहीं। और जो करना चाहते विधि पूर्वक बैठते पूछो मैं कौन, आराम से, तो बुद्धि जवाब देती है, जानते हो। दूसरा पूछो अगर मैं कोई है तो मेरा रूप कैसा है, अपने से पूछो, अपने आप से बात करो। आत्मचिंतन परमात्म चिंतन। वो आधा नहीं, एक पांच मिनट एक घंटा बैठने, दो घंटा भी एक जगह बैठे रहेंगे आप। उसको जो बहन जी कहते अशरीरी, शरीर का पता ही नहीं चलेगा, पाँव हिलेगा भी नहीं, आंखें भी हिलेंगे नहीं, शरीर को यूज नहीं कर आप आत्मा अपने आप नहीं बनते हैं। पांच पाँव हिल रहा है, पता है मैं शरीर हूं, तो नहीं, यह शरीर नहीं बने। तो विधि है, सहज है, कोई कठिन नहीं, कुछ करना भी नहीं है शरीर बने के। पांच प्रश्नों का चिंतन करना है, जवाब देना है। जैसे मैं पूछूं भाई जी आपका नाम क्या है, तो आप बोलेंगे, ऐसे ही पूछना है।
मैं कौन? तुरंत बुद्धि जवाब देती है, मैं सर्वशक्तिवान शिव बाबा का बच्चा हूं। मेरा रूप, तुरंत बुद्धि जवाब दे। बुद्धि को यूज करो। आज मुरली में कहा ज्ञान युक्त योग करो, ज्ञान छोड़ के नहीं। जो ज्ञान सुना उसको उपयोग करो। क्या सुना था आज? आ, यूज होना चाहिए, नहीं तो सुन के फायदा क्या है। हाँ, आज बाबा ने ये कहा, वो आना चाहिए। तो कहा कि मेरा रूप ये है, मेरे गुण, मैं अभी पवित्र नहीं हूं, था सतयुग में था, ये डिफरेंस होना चाहिए। मैं पवित्र हूं, शांत स्वरूप हूं, मंत्र नहीं है ये। मैं पवित्र था परमधाम से जब आया सतयुग में तब था, अभी नहीं हूं, अब मुझे बनना है, ये प्रिपरेशन है। मैं तभी शांत स्वरूप था, अभी नहीं, अभी मुझे बनना है। फिर मेरे कर्म, अब मुझे आदत है आंखों से देखने के, मुख से बोलने के लिए। योग में बैठे, कौन आया कौन गया, अरे वॉचमैन के लिए बैठे हो, इधर उधर देख रहे हो, हाँ, या आंखें बंद करके बैठे हो, नींद करने बैठे हो, वो जगह नहीं है। एक उसको कहा पहले इंद्रियों पर अधिकार, छोटा सा पंद्रह मिनट पांच मिनट इधर उधर हिलाना नहीं, स्थित प्रज्ञ कहा है ना। वो अपने आप नहीं होती, ऑर्डर देना पड़ता है, सीखना पड़ता है। इंद्रिय किसी के वश में नहीं आती है अपने आप। तो एक थोड़ा धीरे धीरे करो। बैठते ही मुझे पंद्रह मिनट बैठना है, सोच के आओ, आंखें इधर उधर हिलाना नहीं, आराम से देखते बैठना है। और अपने आप से बात करो, मैं कौन, मेरा रूप, मेरे गुण, मेरे कर्म, मैं शरीर के द्वारा बोलता हूं, मुख के द्वारा, अभी कुछ बोलना नहीं, आंखों के द्वारा इधर उधर देखना नहीं, हाथ पांव हिलाने, शरीर अलग है। मैं इस प्रकृति सिंहासन पर बैठा हूं, क्यों बैठा हूं? शिव बाबा को याद कर। मैं कहां से आया? परम धाम। सीधा परम धाम में कुछ दिखाई नहीं दे रहा, विजुअलाइज करना, ये कल्पना नहीं करना, कुछ कुछ नहीं चाहिए। आपने नंबर डाला, यहां से अमेरिका गया, दिखाई दिया आपको? वेव्स है, वाइब्रेशंस है। तो इसके लिए कहा संकल्प करो, बाबा कौन? शिव बाबा को क्या याद करेंगे आप? क्यों याद करते हो उसको? परमधाम में रहने दो ना, क्यों याद करते हो? हाँ, वाइब्रेशन देता है वो, देख मिलेगा अपने को। आप याद करने के जरूरत नहीं, आप अपने आप बैठो, वो दे देगा। फैन चलता है, अपने आप हवा देगा। हवा दे दो, हवा दे दो, मांगते हो क्या? नहीं नहीं, वो तो दे-, देगा। बाबा को क्यों याद कर रहे हो? हाँ, जोड़ना पड़ेगा। तो कैसे जोड़ते हो? तो कैसे जोड़ते हो कनेक्शन? दो तार चाहिए ना, तो क्यों जोड़ रहे हो? क्यों जोड़ रहे तार? क्या चाहिए उनसे? बाबा के पास क्या है? पावर। कौन सा पावर है? हाइड्रोलिक पावर है। <laughs> हाँ, दे देखो बहन जी कुछ अच्छी बता रही, क्या बता रही?
बाबा के गुण भी है। अच्छा, अभी चेंज करना पड़ेगा, बाबा सर्वगुण संपन्न, ऐसा नहीं तो सर्वशक्तिवान कहा, तो आपने तो गुण भी बता दिया, इसलिए पूछ रहा हूं, तो करेक्शन करना पड़ेगा ना। ना, सर्वशक्तिवान कहा, गुण देवी देवताओं के, सर्वगुण संपन्न मर्यादा पुरुषोत्तम, देवताओं गुण आचरण में आता है, कर्मों में आता है। शक्ति ऑल माइटी कहा, सर्वशक्तिवान। कौन सी शक्ति है शिव बाबा के पास? पानी का सागर, दूध सागर, नहीं, कौन बताएगा? सर्वशक्तिवान का कौन शक्ति है? कौन सी है? हाँ, अष्ट शक्ति कौन सी है? तो देखो भाई जी बता रहा है, भाई जल्दी बताओ। अरे अब बाबा को भी सहन करना पड़ता है ना, बहुत लोग गुस्सा कर, गाली देते हैं <laughs> इसलिए पूछ रहा हूँ कहाँ हो आप, और बताओ, कौन बताएगा?
पतित से पावन बनाने की पतित से पावन बनाने।
आ? हाँ और,
बाबा तो अनंत शक्तियों के सागर।
हाँ और, और इतना ही, दो ही। आप कहेंगे मेरे पिताजी के पास दो कार है, इतनी जमीन है, ऐसे बताएंगे ना। तो आपके पिताजी के पास क्या है वो पता होना चाहिए ना, इसलिए तो याद योग कर रहे हो, तो क्या उसके पास है? है, बच्चों को पता होना चाहिए पिताजी के पास क्या है, इसलिए पूछा। शिव बाबा के पास आठ शक्तियां हैं, तो अष्ट रतन बनते हैं। सतयुग में विश्व महाराजन आठ बनते हैं। लक्ष्मी के पास एक ही शक्ति है, सरस्वती के पास एक ही शक्ति है, वो दो नहीं है। एक एक शक्ति के ऊपर मास्टरी, मास्टर सर्वशक्तिवान। सभी शक्तियों के ऊपर मास्टरी करो, कम से कम एक शक्ति के ऊपर करो। तो कौन सी शक्ति? आठ मुख्य शक्तियां है। पवित्रता मुरली में आता है, कहीं से नहीं, पवित्रता का सागर आता है, फिर आपने सागर बताया नहीं। फिर शांति का सागर, सागर बताया, आनंद का सागर, ज्ञान का सागर, दुख हरता सुख करता, मुक्ति जीवन मुक्ति दाता, भाग्य विधाता। भाग्य बनाने की विधि बता, तन मन धन से सेवा करते हो तो वो पद्मों की कमाई जमा करने के लिए विधि चाहिए। और दिव्य बुद्धि दाता, ये मुख्य आठ शक्ति है। एक एक शक्ति लेके बाबा से बात करो कि बाबा ने क्या कहा, बच्चे मेरे जैसे पवित्र बनेंगे तो मेरे घर आ सकेंगे, अगर मेरे जैसे पवित्र नहीं बने तो मेरे घर नहीं आ सकते हो। आ सकते हो? जा सकते हो, बड़ौदा वाले जाएंगे। हाँ, तो बात करो बाबा आप किसमें पवित्र हो?
मैं किसमें पवित्र बना? आपको तो शरीर ही नहीं है, किसमें पवित्र? पवित्रता क्या है? और कहा संपूर्ण पवित्रता। कितनी मुरलियां है, कितना ज्ञान सुना, उसको यूज करो, बाबा से बात करो, कंपेयर करो, बाबा ये कैसे करो, क्योंकि वो टीचर भी है, बाप भी है, सदगुरु भी है। उनसे करो, बाबा आप कहते हो पवित्र बनो, इस परिस्थिति में कैसे बनो, इसमें कैसे बनो, इसमें कैसे, हर चीज बाबा से पूछो, वो आपको प्रकाश देता है। प्रकाश, नॉलेज इज लाइट, आपके अंदर अपने आप जवाब आएगा। तब कहते हैं भगवान हमको पढ़ाता है, और कोई किताब कोई व्यक्ति नहीं, उनसे बात करो। दूसरा है, बाबा आप कहते हैं शांति, शांति क्या है? आवाज ही नहीं परमधाम में। आप इधर आओ तो पता चलेगा शांति अशांति क्या है। उधर बैठ के कहते हैं शांति रहो, शांति तो है ही नहीं उधर, उधर तो अशांति है ही नहीं है। तो शांति किसको कहते? खोलो, सोच, पूछो बाबा से, शांति और अशांति क्या बात है। बाबा आप कहते हो सबको सुख दे दो, ये बहुत दुख देता है, गुस्सा करता है, सुख इसको कैसे देंगे हम? पूछ लो। तो ये एक एक शक्तियों के ऊपर एक एक मिनट भी बात करो, किसके साथ बात कर रहे हो, किसके साथ जुड़े हो, ये कनेक्शन, कनेक्शन तार से नहीं, बात करते रहो शक्तियों के ऊपर, और कुछ नहीं। वो सर्वशक्तिवान है। बाकी कुछ है बाबा बिजनेस क्या करो, ये करो, वो सूक्ष्म तन में है, वो रूरियान कहा, ठीक है। ये सर्वशक्तियों की वो शक्ति आपके पाप भस्म करेगा। योग अग्नि कहा, ज्वाला स्वरूप कहा, और कुछ नाम बहुत बड़े हैं, कुछ भी नहीं, आराम से बैठे अपने आत्मचिंतन करो, परमात्मा शक्तियों का चिंतन करो। इसमें कोई तकलीफ है बताओ? कोई तकलीफ है तो बताओ। ऐसे करते हो कभी? हाँ, सर्वशक्ति है, पता नहीं कैसे करते हो। तो एक एक शक्ति ले लो, एक एक शक्ति, शक्तियों का चिंतन, जो सोचेंगे वो बनेंगे। किसका चिंतन? ज्ञान का चिंतन करते हो, ज्ञान स्वरूप बनेंगे। अब भी शक्ति स्वरूप चाहिए, पावरफुल ब्रेक चाहिए। मन में गलत विचार आते हैं, तुरंत ब्रेक लगा सकते हैं, नहीं फुल स्टॉप तुरंत लगा सकते हो, तो पावर चाहिए, ज्ञान मिल गया। तो ये अगर आप करते हो एक, फिर बाबा कहता है निरंतर आठ घंटे याद करो, तो कैसे होगा? आठ घंटा चलते फिरते कैसे याद करेंगे बताओ? नहीं, बहुत अच्छी बात बताया, जल्दी जल्दी बताओ, चलते फिरते कैसे? मुझे तो आता ही नहीं है, बताओ चलते फिरते कैसे याद करते हो? चलते बहन जी को देखते याद नहीं, अरे इन्होंने मास्क क्यों लगाया, नहीं आएगा, आएगा, दिखाई तो देगा ना। तो याद इनको देखते हुए बाबा की याद कैसे आएंगी?
हाँ, आत्मा तो भी दिखाई नहीं देता, बिंदी दिखाई दे रही है, शरीर दिखाई देगा ना, तो आत्मा नहीं। याद बाबा को करो कहा। तो उसके लिए एक दिन आज करके देख लो, एक घंटा सवेरे, अभी आधा गया, ग्यारह से बारह देखते रहो, फिल्म भी देखते रहो, सब कुछ करते रहो, करते हुए चेकिंग करो, मेरे बुद्धि में शिव बाबा की याद। क्या कहा था शिव बाबा ने? मम्मी ने कहा था मार्केट से ये लेके आओ, दुकान में गए आप, मार्केट के सामने खड़े हो, क्या लाओ कहा था, याद ही नहीं है। तो उसको याद है, मार्केट तक गए आप, लेकिन क्या लाओ वो याद नहीं। तो शिव बाबा की याद क्या? बाबा ने कहा मेरे जैसे पवित्र बनो, मेरे जैसे मास्टर सर्वशक्तिवान, वो याद चाहिए। क्या बाबा ने कहा? तो वो स्मृति में है। कर्म करते रहो, चेकिंग करो, एक घंटे में एक मिनट भी याद थी लिखो, दो घंटे चले गए खाली को अर्जन, हर घंटे लिखो तो पता चलेगा चेकिंग और चेंज। अगर एक घंटा खाली गया को अर्जन, नेक्स्ट घंटे में दो मिनट बनाएंगे, चार मिनट बनाएंगे, बूंद बूंद इकट्ठा होगा, एकदम नहीं होगा। ये बुद्धि किसी के खाली नहीं। समय मिला तो मोबाइल को फॉरवर्ड और ये करने के लिए समय नहीं है, तो रास्ते पर चलते चलते भी मोबाइल यूज करने वालों को समय कहाँ मिलेगा बाबा को याद करने के लिए। तब कहा कोटों में कोई। तो ये नियम मर्यादा दो याद रखो, एक पढ़ाई कैसे पढ़नी है, एक योग की विधि, योग में आते जाते नियम मर्यादा कैसे होनी चाहिए, ठीक है, ये दो बातों का ध्यान रखो। और ईश्वरीय नियम क्या, वन गॉड वन फैमिली कहते हो, अपना समझो हर एक के प्रति स्नेह और सहयोग, किसी को दिखाने के लिए, किसी के लिए नहीं, अपना समझो। जैसे देखो दादी को क्या इतनी बिजी में स्वयं यहां से उस कोने में फोन करे, एक नहीं दो दफा, तो ये परिवार का नाता बताता है, अपनापन का बताता है। माँ को अपने बच्चों की याद रहती है, बाकी सब भूल जाएंगे। तो माँ बाप का प्यार क्या चीज है, तो पालना क्या चीज है, उसको जानना चाहिए। नहीं तो दा-, महिमा सुनते रहो, बहुत कुछ है, लेकिन हमारे, हमको भी आचरण में लाना है ना। सुन किसके ले रहे हो, खा किसके ले रहे हो, पेट भरने के लिए नहीं, ताकत है ना। तो वो आचरण में लाओ। इसमें कोई तकलीफ है? कठिन है? कठिन है नहीं, थोड़ा कठिन है, इसलिए हाँ ना नहीं कर रही है बहन, जिसते रहो गई, सोच में पड़ गई, हो, होएगा कि नहीं होगा, हाँ, तो इसलिए ठीक है, मंजूर। omshanti.